हेलो गाइस वेलकम तो माई चैनल 3D VFX इंस्ट्रक्टर तो टुड़े वी आर गोई टॉक अबाउट हाओ तो मेक कर्टन क्लोट इन माया ओके सो बहुत सिंपल है आप मेरी प्रीवेश वीडियो देख सकते हो जिसमें टेबल क्लोट फ्लैक वगएर इसा चीज़े बता रखे समझा रखे मैं लिक भी डालना हूं ठीक है तो आज हम ब बनाएंगे काटन का ठीक है तो कैसे बनाते हैं स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं यहां पर कर लेता हूं ओके डन इसको मैं यहां पर कर देता हूं ठीक है तैन उसके बाद मैं क्या करूं यहां पर कुछ सेग्मेंट करूंगा लेट सेग्मेंट जितने ज्यादा सेग्में आएगा आपके क्लोथ का ठीक है उसके बाद मैं अगर होगा यहां पर वर्टक्स में जाओं या फेसिस में आ जाओगा यहां से अल्टरनेट फेस स्लेक्शन कर दो आप ऐसे करके ठीक है गंटो स्पेस बार मैं प्रेस कर लेता हूं स्थान फुल प्रिश्व मूड के लिए सिफ्ट के साथ मैं मल्टिपल फेस लेट कर रहा हूं और मैं दो दो छोड़ के स्लेट कर रहा हूं अल्टरनेट स्लेक्शन मनाओं अपैसे nاخरेट है डन ओके तो यहां मेरे पास बहुत टक्सिस है अपन हो चुके है ठीक है डन मैं इनको हलका सा ठीक है मैं इन सब को स्लेट कर लेता हूं ऐसे स्लेट करने के बाद कंट्रोल के साथ डिस अलगतर देता हूं और इस मोर में आते हैं यहां पर इसको अश्क्रीक करते हैं जाएं अब बिसीलिया के ट्रेट और और है कि यूद्ध के साथ रेट लिग एजने ट्रेटिस एड़ सम्साइग में तो अब यह सम्में नहीं आएगा नहीं तो बात है कि सब के लिए सब को स्लेट करना पड़ेगा कि सब्सक्राइब कर लो अपने आप हो जाएगा यह विसिक लिए कि अधिक है कोई भी मतलब एक सब्सक्राइब होना चाहिए दन ना गिन सी कंट्रेट लिए अधिक तर डालती है अच्छा एक यह आएगा क्या कोई है कि सब्सक्राइब कर लेते एक बार चीपर कर अगर रिपीट कमाड़ मार रहो इसमें नहीं लग रहा कोई बात भी यहां से मार देते हैं तो अब्सक्राइब सब्सक्राइब हो जाएगा तो लग सही रहेगा ठीक है यह जी इस दी रिपीट कमाड़ आप आप आजो यहां पर वर्टेक्स मोड में ठीक है अलका सब्सक्राइब कर लेते हैं डन ओके अलका सब्सक्राइब कर दिया मैं ठीक है डन सो इल क्रेट असलेंडर डन लाइक देश इस को स्केल गर लो आप ठीक है आपने यहां पर आजाओ स्क्राइब कर लेते हैं डन उसके बाद क्या करेंगे हम ना इसको ना इस स्लेंडर को यहां से स्लेंडर को यहां से ठीक है स्लेंडर इसका जो क्याप है अल रिक्रीस अ क्याप ओके दैन कोई अगर नहीं होगा क्या तो भी कोई दिक्कत नहीं है तो प्रेस्ट डवलू अल सेट द पिविट पॉइंट अट दी कॉनर टीको होल्ड कर रखना है वी को प्रेस करना है दीवी स्नैप वाटेक्स ओके तो एन आफ्टर दैट मैं यहां पर यहां पर आल अप्लाय सेट क की मेक शूर आटो की मस्ट भी आउन ओके पैस एस ओके देन आर सके साथ में चाहता हूं लेट से थर्टी या थर्टी या थर्टी या थर्टी या फॉर्टी तक आपका यह स्केल हो जाए लाइक इस इतना ठीक है दन लागिन सी तो यहां से स्कूलेट करना है थिक है दैन एफेक्स पर हो में शूर्ड आपका जो एफेक्स मौड है वो वह ऐंग हो आपको क्या करना है क्रेट एंकलोफ डण एंकलोफ कर लिया आपने आपने जैसी आप प्ले करते हो तो यह तो नीचे जा रहा है ठीक है तो मैं चाहता अगे यह उन्युक्त हों का दू है कुछ व्र्टस उस bitterness तौ मैं यह जиновर थैकखे तिक आ यह मैंने सार्य वांच काता हों आपको जाना है कंस्टेंट में आ, जाने के एक यह तो को एक है अब जैसे अन्में फैञ पैग में ना कौन पाल ताकि वो जो plane है वो point से attach हो जाए है ठीक है सो मैं यहां पर करगा point to surface यहां पर use करगा constant that's it now you can see जैसी आप आप result देखोगे तो आपका animation यहां पर बन जाएगा now you can see done okay so as you can see here we have a nice curtain okay अगर आप चाहते हो curtain में थोड़ा सा और snatchness आए तो आप क्या करते हो include में जाके attribute में जाके तो यह कम चाहते हो ज्यादा चाहिए थोड़ा सा और flexible आपको करना है so आप include shape में जाके dynamics properties में जाके we have a stretch resistance so अभी यह 20 है मेरा तो इसमें head अच्छी खासी है अभी चाहते हो कि ज्यादा stretch नहों ज्यादा वो ना move ना करें so आप अगर इसको 50 कर देते कर देते हो so let's see what will happen अगर मैं इसको 50 करता हूं तो तो कम रहेगा ज्यादा नहीं रहा नॉमली है ठीक है सो मैं इसको वेक कर लेता हूं और यहाँ पर लेट्स आपको make sure कि आपको एन क्लो स्लेक्टों में जीए दिन आपको जाना है constant and cash पर अनकेश पर जाने के बाद create new pair and object पर क्लिक करना है इसको करना है replace exiting exiting करके exiting करके अब देखो कि we will get our result okay now you can see we have a nice result okay if you want play blast रेट लेकर करके आप play blast पर क्लिक करोगे मैं इस file को basically save नहीं करना जाता है तो मैंने इसको uncheck कर रखा है then click on play blast quality चाहिए आपको high quality रख लो ठीक है then play blast पर क्लिक कर तो now you can see we have a play blast render done okay आपने बेख कर लिया आप देशकती हो ओके तो तो वहां से यह जो कुछ ज्यादा shrink हो चुके है तो उसको हम delete कर देंगे हमें तो close यहां पर अच्छा सा curtain चाहिए ठीक है उसको टॉप वाले को अभी तो smooth भी नहीं है अभी segment ज्यादा है तब इससे अच्छा लग रहा है अभी इसको three pass करेंगे तो यह देखो देरो neat and clean result आगया आपके पास अगर आपको पड़दे को मतलब बसी लिए उड़ाना है ठीक है है तो आप इसको ना यहां से उड़ा भी सकते हो मतलब क्या होते हैं कि यह वक्त लोग मिलने के बाद यहां से रुक गया ठीक है उसके बाद आप जब आप बनाओगे यह 30-40 फ्रिम तक यह रुक जाएगा फिर ऐसी इलतर रहेगा ठीक है अगर आप इसमें नीकुलेस में जाओगे बेसिक लिसके अब बढ़ा दोगा थोड़ी सी तो यह उड़ेगा बैसिक किस एक्सेस में उड़ाना चाहते हो वो डिपेंड करता है आप ठीक है सो एनकेस मे जाना यहां से अन अब्वेट करते ना बस एड़न ब्लेंट अब इसको आने दो ठीक है विंडिस बढ़ा दिया विद्यकों यह उड़ेगा बेसिकली लाइक दिस ठीक है इसमाद चेंग देरेक्शन यू कैन ओके डन ऐसा ना विंडों के पास पड़ते थोड़े से हिले हो अब जाड़ में रखना है तो आप जाड़ में रख लो यहां पर वेल्यू एड़ कर दो जाड़ दन अगेन आपको यू विल आप टो अगेन बेक लोग यह लोग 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 दो किन सी कि कटो के बाए अलड़ रखना है आपको एतना गीए आपको इतना रखना है гn यह आपको इतना रखना है इतना रखके सिट्डीट कर दो सको मैंश में कर दो ओके तो इफ यूँट फपर एनिमिशन सो आपको इसको अलेमिक में करना पड़ेगा तो वे विल टॉक आप लेटर हाओ वी एक्सपूर्ट अलेमिक फाइल ओके आई होप आपको वीडियो करना योगी मिलते हैं फिर नेक्स लास में सब्सक्राइब बाइस टेक क्या है